Let's do question number 13th of exercise 3B, that is linear equation two variable. Question number 13th is solve for x and y. हमें x और y की वैल्यू निकालनी है। तो देखिए ये दो इक्वेशंस दे रखी हैं हमें, 0.4x plus 0.3y equals to 1.7 and 0.7x minus 0.2y equals to 0.8। तो कैसे करेंगे, चलिए हमारी फर्स्ट इक्वेशन है हमारी 0.4x plus 0.3y equals to 1.7, ये हमारी फर्स्ट इक्वेशन है। और सेकंड इक्वेशन है 0.7x minus 0.2y equals to 0.8, ये हमारी सेकंड इक्वेशन है। तो सबसे अच्छा तरीका है कि हम इसमें एलिमिनेशन की जगह हम इसमें सब्सटीट्यूशन मेथड लगाएं, क्योंकि ये पॉइंट्स में है वैल्यूज, राइट। तो हम क्या करेंगे, सब्सटीट्यूशन मेथड लगा सकते हैं। और क्या कर सकते हैं कि हम यहाँ से पॉइंट हटा दें, तो ये four upon ten, three upon ten, one point seven upon ten बन जाएगा। एलसीएम लेंगे तो ये क्या आ जाएगा, four x plus three y equals to seventeen आ जाएगा। इसी तरीके से ये भी seven x minus two y equals to eight आ जाएगा। या तो ऐसे कर लीजिए, कोई सा भी ये मेथड अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने कहा सब्सटीट्यूशन मेथड लगा लेते हैं हम। तो यहाँ से x की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो ये आया zero point four x equals to one point seven minus zero point three y. अब x की वैल्यू कितनी आई, one point seven minus zero point three y upon zero point four आ गई। अब हमने इसको थर्ड इक्वेशन को सेकंड में रखा, तो putting equation third in equation second, तो ये आ गया zero point seven into one point seven minus zero point three y upon zero point four minus zero point two y equals to zero point eight, ये आ गया। अब देखिए यहाँ पे भी एक के बाद पॉइंट है, यहाँ पे भी एक के पॉइंट है, तो ये कैंसिल हो गया। अब सेवन की मल्टीप्लिकेशन वन पॉइंट सेवन में, तो सेवन सेवन ज़ा forty nine, four carry, seven one ज़ा सेवन, एट नाइन टेन इलेवन, और वन के बाद पॉइंट लग गया। इसी तरीके से सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन होते हैं और वन के बाद पॉइंट लग जाएगा क्योंकि थ्री के बाद ही था। अगर यहाँ पे सेवन के बाद भी पॉइंट होता तो दो के बाद लगता, राइट। तो ये आ गया हमारा y upon four minus zero point two y equals to zero point eight, right. अब हमने फोर एलसीएम ले लिया तो ये आ गया eleven point nine minus two point one y as it is, और फोर की मल्टीप्लिकेशन इज ज़ीरो पॉइंट टू में हो गई, तो ये आ गया फोर टू ज़ा एट, that means एक के बाद ही पॉइंट लगना था, ये आ गया ज़ीरो पॉइंट एट। अब इस फोर की मल्टीप्लिकेशन इधर चला जाएगा क्योंकि ये तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये आ गया हमारा इलेवन पॉइंट नाइन माइनस, ये दोनों y हैं के हैं और दोनों ही माइनस के, तो आपस में प्लस हो जाएंगे और साइन माइनस का लग जाएगा, तो ये आ गया टू पॉइंट नाइन वाई, तो minus two point nine y equals to zero point eight into four, तो ये आया eleven point nine minus two point nine y equals to four eight is thirty two, और एक के बाद पॉइंट लग गया, तो अब माइनस का टू पॉइंट नाइन वाई और इलेवन पॉइंट नाइन उधर चला गया, तो थ्री पॉइंट टू वो माइनस का हो गया इलेवन पॉइंट नाइन, तो ये आया माइनस का two point nine y equals to, minus की बड़ी वैल्यू थी तो माइनस में आएगा सेवन आया, नाइन में से टू गया सेवन, एंड इलेवन में से थ्री गया is eight, right. तो y minus minus cancel हो गए, तो y आ गया हमारा eight point seven upon two point nine. अब देखिए पॉइंट पॉइंट कैंसिल हो गए क्योंकि दोनों के ऊपर, दोनों के पास एक के एक डिजिट के बाद पॉइंट था, तो हमने अब दिख-, निकाल लेंगे कि y की वैल्यू कितनी आएगी। अगर मैं ट्वेंटी नाइन थ्री ज़ा करूँ तो थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री टू ज़ा सिक्स सेवन एट, राइट। तो ये ट्वेंटी नाइन थ्री ज़ा, तो y की वैल्यू आ गई थ्री। अब हम थ्री कोई सी भी इक्वेशन में पुट कर लेंगे, तो हमने सेकेंड इक्वेशन में थ्री पुट कर लेते हैं। तो putting y equals to three in equation second, या आप थर्ड में भी पुट कर सकते हैं। तो हमारी सेकेंड इक्वेशन थी zero point seven x minus zero point two y, y की जगह three equals to zero point eight, right. तो अब देखिए ये आया ज़ीरो पॉइंट सेवन एक्स माइनस ये ज़ीरो पॉइंट सिक्स ही आ गया क्योंकि एक के बाद पॉइंट था, और इक्वल्स टू ज़ीरो पॉइंट एट। तो ज़ीरो पॉइंट सेवन एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो पॉइंट एट प्लस का हो गया ज़ीरो पॉइंट सिक्स, तो ये आ गया zero point seven x equals to one point four. Add करेंगे आप तो, तो x कितने का आ गया वन पॉइंट फोर अपॉन ज़ीरो पॉइंट सेवन। अब एक के एक के बाद पॉइंट था तो हटा दिया, तो ये आ गया सेवन वन ज़ा सेवन, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो ये आ गया टू। तो x की वैल्यू कितनी आ गई टू। तो इसका मतलब y की वैल्यू थ्री थी और x की वैल्यू टू थी, इज द आंसर.